शुशान सिंग राजपूत शुशान सिंग राजपूत की नीधन होने के बाद से पूरे मीडिया और सोशल प्लाटफॉर्म में नेपुरिजम के खिलाब एक जंग चीज चुका है जो कहीं न कहीं हमारे दिमाग में निपुरिजम के खिलाफ एक शोच पैदा करने की कोशिश कर रहा है और कहीं हद तक कामियाब भी हो रहा है जो लोग कल तक निपुरिजम वर्ड के वारे में भी नहीं जानते थे आज वो भी निपुरिजम के खिलाफ मोर्चा लगाए बैठे है दुख होता है दुख होता है ऐसे लोगों को देख कर जिनमें इतनी भी समझ नहीं है कि निपुरिजम को कभी भी खतम किया नहीं जा सकता यही सिस्टेम है जो सदियों से चलता आया है और आगे भी चलता रहेगा आज जो लोग निपुरिजम के खिलाफ बात कर रहे हैं कल अगर वो अपने जिन्दिगी में कामियाब हो गए तो वो खुद भी निपुरिजम ही करेंगे डॉक्टर का बेटा डॉक्टर लॉयर की बेटी लॉयर और बिजन्समेन का बेटा बिजन्समेन होने से अगर हमें कोई फरक नहीं परता है तो स्टार किट से हमें इतनी प्रॉबलम क्यों है कोई भी एक्टर सालों साल स्ट्रगल करके एक मुकाम तर पहुंचता है और वो उस मुकाम तर पहुंचने के बाद आप कभी भी ये नहीं चाहेगा कि जिस तकलीफों का सामना उन्हें करना पड़ा था, उनके बच्चों को भी उसका सामना करना पड़े। तो naturally, दुनिया का हर parents जो अपने बच्चे के लिए करता है, एक actor भी अपने बच्चे के लिए वही करेगा। जो लोग नेपुरिजम के खिलाफ है, मैं उनसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, आप क्या नहीं चाहते हैं कि आपके माबाप आपकी जिंदगी में आपका साथ दे, आपके तकलीफों में वो आपका सहारा बने, तो फिर star kids की क्या गलती है, उनकी गलती सिर्फ ये है कि वो star की घर में पैदा हुए है, ये गलती नहीं, उनकी किस्मत है, जो वो लेकर आये हैं, अगर आप महनत करेंगे, तो अपनी किस्मत खुद बना सकते हैं, जैसे मिथन चक्रवर्ती, इर्फान खान, नवाजुद्दिन, सिद्धिकी ने बनाये थे, ये सब रोने वालों में से नहीं थे, लरने वालों में से थे, जो अपनी लराई, खुद लरके, आखिर तक जीते थे, आप लोगों को क्या लगता है, जो लोग नौन फिल्मी बैग्राउंड से आते हैं, सिर्फ वो ही स्ट्रगल करते हैं, और स्टार किड्स को कोई स्ट्रगल नहीं करना परता है, अपने पेरेंस की नाम और कनेक्शन की वज़े से, या फिर अपने होम प्रोडक्शन से लॉंच हो जाते हैं, लेकिन उसके बाद क्या, वो सब स्टार बन जाते हैं, नहीं, स्टार तो सिर्फ वो ही बनते हैं, जिनमें किस्मत और टैलेंट दोनों हो, क्योंकि दिया तो वो भी जलेगा, जिसमें दम होगा, जहां पर एक नॉन फिल्मी बैग्राउंड के अक्टर की जर्णी अपने पहले ब्रेक से एक मुकाम तक पहुंसता है, वही एक स्टार केट्स की स्ट्रगल की शुरुआद वहीं से शुरू होती है, पहले ही फिल्म से हर समय उसको अपने प पेरेंस का स्टार्डम उतना ही ज्यादा प्रिशर, और ये प्रिशर जहलना एक वक्त पर नामुम्किन हो जाता है, जो मिंटली उनको इतना कमजोर कर देता है, कि एक समय के बाद वो गुमनामी के अंधेरों में गुम हो जाते हैं, जिसका एक्जामपल आपको एक नहीं मिलेंगे, थोरा जाक कर देखियेगा तो दर्द उस तरब भी कुछ कम नहीं है, हमारे देश का सबसे बड़ा सूपर स्टार का बेटा अगर कामयाब नहीं हो पाया, तो क्या मायने रखता है, ये नेपुडिजन, लेकिन इसका मतलब तो ये नहीं है, कि वो टैलेंटेड न रह गए और बाकी सारे आगे निकल गए, निपुडिजन से मौका तो मिल सकता है, लेकिन कामयाबी दर्शोकों की पसंद और नापसंद पर निर्भर करता है, हृतिक रोशन, आमीर खान भी फिल्मी बैग्राउंड से ताल्लुक रखते हैं, तो क्या आप इनके बारे में भ वजह से ये कामयाब हुए है, फिल्मी बैग्राउंड रहते हुए भी सुरुवात में इन्हें भी पार्सियलिडी का सिकार होना परा था, हृतिक रोशन को कुछ ज्यादा ही जहलना परा था, उस दाइम के किसी सुपरश्टार के वजह से, जो भी हो, दरसल ये मैन को मैन न वाले एक्टरों को भी अपना बना लेते हैं, और कभी-कभी फिल्मी बैग्राउंड रहते हुए भी उन्हें बॉयकॉट कर देते हैं, लेकिन हम लोग फिर भी उन्हें नेपुटिजम के कटखरे में ही खरा करेंगे, इसलिए तो कभी-कभी स्टार किट्स होना आसिर्वा से एक ग्रेट प्रोडक्शन हाउस और उनके हाथों बिकी हुई मीडिया करते आ रहा है, शोशल मीडिया में चिलनाने से या यूटूब में वीडियो बनाने से कभी भी ये कंदी राजनिती और ये पार्सियलिटी खतम नहीं होगा, खतम तो तब होगा, जब ये सूज जाएगा